Hello friends, welcome back to my YouTube channel. Friends, ये वीडियो जो है वो सेक्शन लाइन पर आइस बहुत ज़्यादा आ रही है। सेक्शन लाइन है होती है fridge की, वो चाहे डबल डोर हो या फिर सिंगल डोर हो, अगर उस पर आइस आती है तो उसके क्या रीज़न होते हैं और आपके सामने मैं ये प्रैक्टिकली दिखाऊंगा कि आप यहाँ पर आइस जो आ रही है, आप देख रहे हैं ये जो सक्शन लाइन है इस पर आइस बहुत ज़्यादा आ रही है, ठीक है। तो हल्के हल्के क्या था, इसमें आइस बहुत ज़्यादा मतलब ऊपर हो रही है, आप देख रहे हैं ये करीब से आइस इसमें आ रही है, ठीक है। तो ये आइस जो आती है इसके क्या रीज़न होते हैं वो भी मैं आपको लास्ट में बताऊंगा, और अभी जो आइस आ रही है इसको मेल्ट करके भी बताऊंगा, इसमें क्या फॉल्ट है वो भी मैं आपको बताऊंगा। अभी आप देख रहे हैं आइस बहुत ज़्यादा है, ठीक है। तो इसमें जो आइस आ रही है, आइस आने के जो रीज़न है वो कई रीज़न है। सबसे पहले तो इसमें क्या है, जो मोस्टली जो रीज़न होता है वो गैस ओवर होती है, ठीक है। गैस बहुत ज़्यादा ओवर चार्ज हो जाती है, इस वजह से आइस सेक्शन लाइन पे आती है। तो अभी जो है आप देख रहे हैं इस पर जो है आइस मेल्ट हो रही है हल्के हल्के, ठीक है। अभी इसमें क्या है, गैस बहुत ज़्यादा मतलब गैस बहुत ज़्यादा ओवर चार्ज है, इसी वजह से इसमें आइस आ रही है सेक्शन लाइन पे, ठीक। तो सक्शन लाइन पर आइस जो आ रही है तो अभी क्या है, हमें बस गैस को कम करना है, ठीक। वो भी मैं बताऊंगा। इसमें जो स्टैंडिंग प्रेशर है वो मतलब बीस से ऊपर है, आर एक सौ चौंतीस ए रेफ्रिजरेंट इसमें चार्ज हुई है, और इसका जो रनिंग प्रेशर रहना चाहिए बारह से पंद्रह पी एस आई के दरमियान रहना चाहिए, और इसमें बीस से ऊपर है स्टैंडिंग वो रनिंग प्रेशर, ठीक है। रनिंग प्रेशर जो है आर एक सौ चौंतीस का बारह से पंद्रह पी एस आई होना चाहिए, और इसमें रनिंग प्रेशर जो दिखा रहा है वो बीस से ऊपर दिखा रहा है, मतलब तेईस चौबीस है। इसी वजह से इसकी जो सक्शन वाली लाइन है इस पर बहुत ज़्यादा आइस आ रही है। तो मैं क्या है गैस को मतलब कम करता हूँ, फिर उसके बाद आपको दिखाता हूँ। ये जो गैस है, गैस को कम करना है, लगभग इसका प्रेशर रखना है हमें बारह से पंद्रह के पी एस आई के दरमियान, ठीक है, बारह या फिर पंद्रह, जहाँ पे आइस मेल्ट हो जाए, जो आइस ऊपर आ रही है वो सारी आइस चली जाए इसके ऊपर से, एक्सेक्शन लाइन के ऊपर से, ठीक है। तो अभी क्या है, मैं गैस को कम कर रहा हूँ और आपको ये प्रैक्टिकली दिखाऊंगा कि हाँ इसकी जो ऊपर आइस आ रही है वो रिमूव हो रही है या फिर नहीं हो रही है। तो आपको बस देखना है इसको, और जो सेक्शन वाली लाइन है उस पर से आइस हल्के हल्के मेल्ट हो जाएगी सारी। तो अभी क्या है, मैं सिर्फ गैस को कम कर रहा हूँ, आप देख रहे हैं गैस कम हो रही है अभी। और जो लास्ट में मैं रीज़न भी आपके बताऊंगा कि किन किन वजहें से ये मतलब सेक्शन लाइन पर आइस आती है, क्योंकि कई रीज़न है, वो मैं आपको लास्ट में अभी सारे क्लियर कर दूंगा कि किस वजह से इस पर आइस बहुत ज़्यादा आती है, और आइस आती है तो आप उसको कैसे मेल्ट कर सकते हैं। तो आप देख रहे हैं अभी क्या है, आइस जो आ रही है सेक्शन वाली लाइन पर आइस आ रही है वो हल्के हल्के मेल्ट हो रही है।
अभी क्या है, हमने बस गैस को मतलब कम कर रखा है, गैस को कम कर रहे हैं जिससे कि जो गैस ओवर है वो निकाल दे। और गैस ओवर होती है, इससे क्या होता है, आपका जो हेड प्रेशर है बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है और आपका जो ड्रायर फिल्टर है वो भी बहुत ज़्यादा हीटअप होता है। हालांकि रनिंग कंडीशन में होता है बट इतना नहीं होता, क्योंकि इसके एम्पियर भी बढ़ जाते हैं, बहुत ज़्यादा हीटअप होता है। इसी वजह से गैस मतलब बहुत ज़्यादा होती है, ओवर होती है और एम्पियर भी ज़्यादा लेता है। तो इस कंडीशन में क्या होता है, कभी-कभी कंप्रेसर भी मतलब बंद हो जाता है, क्योंकि हेड प्रेशर बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, इसलिए बंद हो जाता है। आप देख रहे हैं आइस हल्के हल्के मेल्ट हो रही है और ये आइस सारी हल्के हल्के मेल्ट हो जाएगी। आपको क्या करना है, बस गैस को कम कर देना है और गैस का जो प्रेशर रखना है, फिर उसके बाद 12 से 15 पी एस आई के दरमियान रखना है। उसके बाद ये जो मतलब आइस की दिक्कत है, आइस आप देख रहे हैं हल्के हल्के मेल्ट हो चुकी है, ठीक है। ये सारा मतलब पानी हो रहा है, अब जो गैस थी देख रहे हैं आप कि मेल्ट हो गई। गैस जो है प्रॉपर तरीके से मेल्ट हो चुकी है लगभग। देख रहे हैं आप हल्की सी नमी दिख रही है, जो आइस थी मतलब आइस मेल्ट हो गई। और इसका जो रनिंग प्रेशर है अब आपको मैं दिखाता हूँ, इसका जो रनिंग प्रेशर है अब तेरह पी एस आई है, ठीक है। तो इतने पे ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। और जो आइस आ रही थी, आइस का भी कोई मतलब दिक्कत नहीं है। अगर आइस आती है सेक्शन वाली लाइन पे तो इससे कोई दिक्कत तो नहीं होती है, ये भी आपको पता होना चाहिए। अगर सेक्शन लाइन पे आइस आती है तो इससे कोई दिक्कत नहीं होती है, आपका जो refrigerator है वो कूलिंग करेगा प्रॉपर तरीके से, उसमें कोई दिक्कत नहीं होती। अगर दिक्कत होती है तो बस इतनी होती है, एम्पियर बहुत ज़्यादा लेता है जो आपका refrigerator होता है, जो कंप्रेसर होता है, एम्पियर बहुत ज़्यादा लेता है। वो इसलिए लेता है क्योंकि आपका जो गैस है, जो रेफ्रिजरेंट है, उसके अंदर बहुत ज़्यादा है, ओवर हो जाती है, इसी वजह से वो एम्पियर बहुत ज़्यादा लेता है। और आपका जो हीटिंग कंडेंसर है और ड्रायर है, ये बहुत ज़्यादा हीटअप होंगे, क्योंकि बहुत ज़्यादा ही हीट होंगे, इसी वजह से फिर कंप्रेसर भी आपका ट्रिप होके बंद हो जाएगा, ठीक है। तो आपको गैस को बस देख लेना है, सबसे पहले आपको गैस देख लेना कि गैस ओवर तो नहीं है। मोस्टली जो फॉल्ट होता है वो यही होता है कि अगर गैस ओवर होती है तो वहाँ पे क्या होता है आपका मतलब सेक्शन लाइन पर आइस आती है। तो सेक्शन लाइन पर आइस आने का जो रीज़न है वो है गैस ओवर होना। नंबर वन, आपको गैस को चेकआउट कर लेना कि गैस ओवर तो नहीं है। और सेकंड में आपको चेक कर लेना है कि अगर गाइस गैस मतलब जो सक्शन लाइन है उस पर बहुत ज़्यादा आइस आ रही है तो आपको चेक कर लेना है कि कहीं से पाइप तो सक्शन लाइन का पंच नहीं है। अगर पंच होगा तो इससे क्या होगा, आपका मतलब उतने ही बीच पे पाइप पे आइस आएगी। तो आपको ये भी चीज़ चेक कर लेना है कि कहीं से पाइप तो पंच नहीं है, क्योंकि गैस का सर्कुलेशन प्रॉपर तरीके से नहीं होगा तब ये दिक्कत आती है। और नेक्स्ट आपको चोकिंग भी देख लेना, अगर चोकिंग होगा, ठीक है, अगर आपका जैसे सेक्शन लाइन है कहीं से चोक है, ठीक है, आधी चोक है आधी नहीं है, तो वहाँ पे क्या होगा, आइस बहुत ज़्यादा आएगी। जहाँ तक कि सर्कुलेशन गैस कर रही है वहाँ तक आपकी सेक्शन लाइन पर आइस आएगी। और उसके बाद अगर ये सारी कुछ ठीक है, मतलब आपकी गैस भी एकदम प्रॉपर है, कोई दिक्कत नहीं, चोकिंग भी नहीं है, और पाइप भी पंच नहीं है, तब आपको लास्ट में चेक कर लेना है।
आपका जो कंप्रेसर है उसकी पंपिंग डाउन होगी। कंप्रेसर की जो पंपिंग होती है वो 500 पी एस आई होती है। वहाँ आप वीडियो लिस्ट में जाके देख सकते हैं मेरी कि उसकी पंपिंग कैसे टेस्ट करते हैं, पंपिंग को कैसे चेक करते हैं। अगर पंपिंग कम होती है तभी सेक्शन लाइन पर आइस आती है। यही तीन चार रीज़न होते हैं, बाकी और कोई ज़्यादा दिक्कत वाली बात नहीं है। अगर आपकी आइस आती है फिर भी कूलिंग करता है, मगर आपकी गैस ओवर होगी तब दिक्कत हो सकती है कि आपका ड्रायर बहुत ज़्यादा हीट पड़ेगा और आपका हीटिंग कंडेंसर भी हीट पड़ेगा और कंप्रेसर ट्रिप होकर बंद हो जाएगा। आपको ये सारी चीज़ें स्टेप बाय स्टेप चेक कर लेना, आपकी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। फ्रेंड्स, वीडियो कैसी लगी? अगर वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पे न्यू विजिट किया है चैनल को सब्सक्राइब कर दो। Thank you for watching.